उधारन चार यदि कीरन BD कोण ABC का सम द्विभाजक है तथा भुजा AB सर्वांग सम है भुजा BC तो भुजा कोण भुजा SAS सर्वांग समता की साहता से सिद्ध करें कि त्रिभुज ABD सर्वांग सम है त्रिभुज CBD प्यारे बच्चो अभी आपके सामने उधारन चार है और चलिए हम इसको हल करने कोशिश करते हैं हमें कुछ जानकारियां दी हुई है एक आप देख रहे हैं चत्रभुज श्याकरिती है जिसमें BDA किरन की रूप में दिखाए पड़ रही है इसमें जो सुषनाय हमें दी गई है वो यह है कि BD किरन कोड ABC को सम्दिभाजित करती है यानि B पर यह जो दो कोड दिखाए पड़ रहे हैं आपको वो दोनों आपस में बराबर है तो एक जानकारी तो हमें दी हुई है कि यह कोड़ इस कोड़ के बराबर है कोड़ ABD बराबर कोड़ CBD एक सुषना हमें दी हुई है और दूसरी चीज़ दी हुई है कि BA और BC बराबर है यह भुजा BA और BC आपस में बराबर है ये दो बाते हमें दी हुई है तुक्सा को खीचने से जो दो त्रिभूज बर रहा है त्रिभूज ABD और त्रिभूज CBD ये दोनों त्रिभूज सरवांक समय ये हमें प्रमानित करना है तो चली शुरू करते है जो जानकारिया हमारे पास है उनको 9 पहले लिख लें कि त्रिभुज A B D और त्रिभुज C B D में हम बात करने जा रहे हैं इसे ऐसे लिखें त्रिभुज A B D और त्रिभुज C B D में C B D में आप करम का ध्यान रखेगा हम A से शुरू कर रहे हैं A B D कह रहे हैं और वैसी C से शुरू करके C B D कह रहे हैं इसे आप भले किसी और नाम से पुकार सकते हैं लेकिन जब हम सरवांग समता की बात करते हैं तो हमें यह ध्यान रखना पड़ता है कि कौन-कौन से A B D कोण A B D बराबर है दूसरे तरिभूच के कोण C B D के तो इसे हम लिखें कोण C B D ये सुचना हमें दी गई थी और एक जानकारी और भी है हमारे पास कि पहले तरिभूच के भुजा B A दूसरे तरिभूच के भुजा B C के बराबर है हम इसे लिखे BA बराबर BC अब यदि हमको इन दोनों त्रिभुजों को सरवांग समसिद्ध करना है तो कम सकम एक भुजा हमें और चाहिए जो दोनों त्रिभुजों में बराबर हो आप ध्यान से देखी आपको दिखाया पड़ रहा है जो भुजा BD है वो दोनों त्रिभुजों में मौजूद है और इस कारण हम कहा सकते हैं BD दोनों त्रिभुजों की उभेनिश्ट भुजा है और हम लिख सकते हैं भुजा BD बराबर भुजा BD एक बार पहले त्रिभुज के लिए और एक बार दूसरे त्रिभुज के लिए इन तीन शेर्टों के आधार पर आप देख रहे हैं कि पहले त्रिभुज की दो भुजाएं और उनके बीच के कोण दूसरे त्रिभुज की दो भुजाओं और उनके बीच के कोण के बराबर हैं और इस आधार पर आप किया सकते हैं कि दोनों त्रिभूज त्रिभूज ABD और त्रिभूज CBD सर्वांग समय इसे हम लिख लें त्रिभूज ABD सर्वांग समय त्रिभूज CBD के CBD के और यही हमको प्रमानित करना था एक बहुत आसान सा उदाहरन आपने हल किया और आप देखेंगे कि उदाहरन तीन और उदाहरन चार्ट दोनों एक दूसरे के बहुत नजदीक हैं एक दूसरे के बिल्कुल समान हैं सिर्फ यह आकरिती आपको जो दी गई है वहाँ एक स् प्रभूज की आकरिती दी हुई है तो इस तरह से आपने उसी प्रमे के यहां पर उप्योग किया जिसका आपने उदाहरन तीन में किया था और बहुत आसानी से आपने सर्वांग सानु इसे सिद्ध कर लिया तो यह आपका उदाहरन चार हल होता है